मुरदवान में MLC के लिए जनपत के 12 मतदान केंद्रों पर मतदान शुरू हो गया है जिसमें आज 5,475 शिश्चक बोटर मतदान कर अपना शिश्चक विदहक चुन रहे हैं वहीं इस बार सभी मतदान केंद्र पर कोबिड-19 के प्रोटोकोल का पूरा पालन किया जा रहा है। किस चीज की वोटिंग चल लाई है और कोविट के प्रोटोकॉल का पालन हो रहा है कि करणी डीट को काफी ट्रस बेजा जा रहा है और जो पैन दिया रहा है पहले उसमें गिलस पैना दिया जाता है उसके बाद बहुए जा रहा है पूरी तरह से सही तरह किसी इंद्गाम है म पहले और पैंपरिचर भी चैक हो रहा है उसके बाद इंट्री जा रही है उसके बाद एंट्री आप यह शिक्षक संका चुना हो रहा है और इसमें प्रोटोकॉल का पूरा ध्यान दिया गया है तो सोसल डिस्टेंसिंग है मास्क चेक करता है आईजी चेक करता है सारी सके और सबसे ज्याद समस्या है जो प्राइबेट टीचिंग कर रहे हैं उस डिपार्टमेंट में तो कि उनकी आर्थिक इस्तिवी करोना के संगड़काल में बहुत ज्याद इस्तिवी खराब हो गई है तो इस चाहते हैं कि इस बार जो भी सिक्षक का नेता चुना जाए व इस बार मद्दाताओn की संख्या भी थी अधिक है और मद्दान का परिशत भी अधिक है पिछले बार लगभग 3,000 मद्दाता थे इस बार 5,475 मद्दाता मुरदाबाज जन्पत में पंजिकिर थे इनके मद्दान के लिए 12 मद्दे अस्तल बनाए गए थे इन 12 मद्दान आस्तलों पर एकुल 73 दसमलो 07% 73.07% मद्दान हुआ है जो विधान परिशत के निर्वाचन में सबसे ज्यादा मद्दान का प्रिशत है मद्दाताओं में आज बहुत ज्यादा उसाहा दिखा और लोग सुबह से ही लाइन में थे खड़े थे और सुबह से ही पोलिंग परसेंटेज काफी इंक्रीज कर रहा था लगभग चार बजे सभी मद्दान अस्तलों पर लगभग मद्दान पूरा हो चुका था एका दुका एका दुका चार बजे के बाद आने लोग प्रारम हुए और मद्दान पुरत्या सांथ पूर रहा और कहीं भी किसी तरह से कोई दिकत नहीं आई कि मादान में कोबीट के नियमों को और सोशल जिस्टंसिंग का पालंग कराया गया और सब को सेनिटाइज कराते हुए गलोब परना करके नया मास्ट परना करके ही बोट डालने के लिए नमर्दी गये और इस परकार से निर्वाचन सांतिकूर संपर्ण